प्रिय मित्रों, जिस पाठक ने मुझे सैडिज्म पर बताने के लिए, मेरे विचार रखने के लिए कहा, उन्होंने ही मैसोचिज्म पर भी मुझे एक सेशन करने के लिए कहा, रिक्वेस्ट किया। और वस्तुतः जहाँ जब भी सैडिज्म की बात होती है वहीं पर मैसोचिज्म के साथ में ही बात हो जाती है। और बहुत सी जगह तो इन दोनों का एक ही कॉमन वर्ड सैडो मैसोचिज्म उपयोग में लाया जाता है। अब अगर हमने मैसोचिज्म को अलग से डिस्कस करना है तो इसको जो एक एक्सेप्टेड टर्मिनोलॉजी है SEXUAL MASOCHISM DISORDER के अंतर्गत ही इसको हम डिस्कस करेंगे। SEXUAL MASOCHISM DISORDER का अर्थ होता है कि बार-बार और बहुत ही तेज जो व्यक्ति को सेक्सुअल अराउजल, अराउजल यानी कि सेक्स के प्रति जागरूक करती है, किस द्वारा? पेन, सफरिंग या ह्यूमिलेशन। पेन का मतलब हुआ दर्द, सब सफरिंग का अर्थ हम जानते हैं भुगतना, और ह्यूमिलेशन यानी कि अपमान। सो इन तीनों परिस्थितियों में उनको सेक्स संबंधी जागरूकता होती है उनके मन में, और इच्छा, यह इच्छा बहुत ही तेज रूप से उनको होती है। यह diagnostic and statistical manual of mental disorder जो कि अमेरिकन साइकेट्रिक एसोसिएशन द्वारा बनाया जाता है और हर साल रिपीटेडली टाइम टू टाइम इसका रिवीजन होता रहता है, उसमें यह इंक्लूडेड है। लेकिन उसमें उन्होंने ये कहा कि खाली मैसोचिज्म ही नहीं होना चाहिए या मैसोचिस्टिक इंटरेस्ट यानी कि उत्पीड़न, पेन, सफरिंग या ह्यूमिलेशन ही नहीं होना चाहिए, इसकी इच्छा केवल मात्र इसकी इच्छा नहीं होनी चाहिए या इसमें इंटरेस्ट ही नहीं होना चाहिए, बल्कि इसके कारण उनको साइकोलॉजिकल डिफिकल्टीज, मानसिक तनाव भी रहना जरूरी है, तभी हम कहेंगे कि ये SEXUAL MASOCHISM DISORDER उस व्यक्ति में है। यह रिकरेंट होना चाहिए, बार-बार उसकी इच्छा होनी चाहिए, बहुत तेज इच्छा होनी चाहिए, यह हमने आपको बता ही दिया। और इसके साथ में उनमें कल्पनाएँ, कल्पना में भी और स्ट्रॉन्ग अर्ज और व्यवहार भी इसके अनुरूप ही उसका होना चाहिए सेक्सुअल एक्टिविटी के समय में, तभी हम कहेंगे कि एक कंफर्म्ड क्लिनिकल डायग्नोसिस है। और साथ में ये उसके सामाजिक, व्यक्तिक और कार्यशैली पर भी प्रभाव रखेगा और उसकी जनरल फंक्शनिंग जो है समाज में उस पर भी प्रभाव डालेगा। तभी हम कहेंगे कि यह मैसोचिज्म पर्सनालिटी डिसऑर्डर है। ना इसको उन्होंने कहा कि साहब एक तरह का पैराफिलियाज है। पैराफिलियाज होते हैं कि एक तो नॉर्मल सेक्सुअल एक्टिविटी है, वो मेल टू फीमेल है, और उससे एक नॉर्मल एक्टिविटी से हट करके जितने भी दूसरे तरह के इंटरेस्ट व्यक्ति में होते हैं या उस व्यक्ति के इस क्रिया के प्रति जो भावनाएँ होती हैं नॉर्मल सेक्स के अलावा, उसको पैरा, उनको पैराफिलियाज होता है। तो रफली पाँच सौ उनचास यानी कि 549 तरह के पैराफिलिक जो परिस्थितियाँ हैं जो आदमियों में और औरतों में दोनों होती हैं, वह पाई गई हैं। तो पैराफिलिक जो है वो एक बहुत ब्रॉड टर्म है, बहुत बड़ी टर्म है, जिसमें बहुत सारे जो सेक्स संबंधी व्यक्ति के अंदर चेंजेस होते हैं, परिवर्तन होते हैं, या हम ये कहें कि नॉर्मल से हट के जो व्यक्ति में इच्छाएँ होती हैं या कल्पनाएँ होती हैं या परिकल्पनाएँ होती हैं या अर्जेज होती हैं, उन सबको डाला जाता है। एक तरह से ये एनामोलस एक्टिविटीज़ है, ये नॉर्मल नहीं है, नॉर्मल से हट करके हैं और इनको बहुत से लोग प्रेफरेंसेस भी कहते हैं। ये आजकल एक नया शब्द चला है प्रेफरेंसेस। उनको एनामोलस न कह के वो कह देते हैं anomalous activity of the preferences, यानी कि प्रेफर आप क्या करते हैं, दस तरह के ऑप्शन दे दिए उन्होंने और उनमें से जो आप प्रेफर करते हैं उसको आपने कहा प्रेफरेंसेस हैं। तो यानी कि 549 टाइप की प्रेफरेंसेस अवेलेबल होंगे अब उसमें से जिस जो आपको चाहते हैं उस कैटेगरी में आप चले जाएंगे, उसमें वो हो जाएंगे। तो प्रेफरेंसेस की एनामोलस है। अब ये बड़ी विचित्र बात है, बड़ी गलत बात है मेरे हिसाब से, क्योंकि हम जो है, हम व्यक्तिगत रूप से कोई भी एक्टिविटी जो साधारणतया एक व्यक्ति और औरत के बीच में, आदमी और औरत के बीच में जो नॉर्मल प्राकृतिक रूप से जो प्रक्रिया का प्रावधान है उससे हटकर अगर कोई भी एक्टिविटी की जाती है तो मैं उसको पैराफिलिया ही कहूँगा और उसको नॉर्मल की कैटेगरी में मैं नहीं डालूंगा। लेकिन यूरोपियन कंट्रीज़, जैसा मैंने पहले भी डिस्कस किया है, उनके विचार बहुत भिन्न हैं, क्योंकि शायद इन चीज़ों की वहाँ पे बहुत बहुतायत है, इसलिए वो उनको प्रेफरेंसेस कभी नाम देते हैं, कभी कुछ और नाम देते हैं, कभी डीएसएम में डाल देते हैं, कभी डीएसएम से निकाल देते हैं। नो, डीएसएम के अलावा जो आईसीडी है, international classification of disease, IC ten में ये आईसी, आईसीडी टेन बनाया जाता है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन द्वारा, उसमें भी ये इंक्लूडेड है। S, S I C D ten में इसको डाला गया है as a disease, as a sickness, और डेफिनेशन उसकी वही रखी गई है, थोड़ा बहुत उसमें चेंज कर दिया गया है, लेकिन इसके लिए जो शब्द यूज किया है वो उन्होंने किया है सेडोमेसोचिज्म, यानी और सेडोमेसोचिज्म वर्ड यूज करके, शब्द यूज, यूज करके, कि उपयोग करके फिर उन्होंने इसको दो में डिवाइड किया, सैडिज्म अलग और मैसोचिज्म अलग। मेरे हिसाब में ये दोनों अलग सिचुएशन ही रखनी चाहिए। सैडिज्म एक अपने आप में क्वालिटी है, मैसोचिज्म एक अलग कंडीशन है, लेकिन दोनों का कभी एक ही व्यक्ति में प्रभाव हो सकता है, इनकी मिक्सिंग हो सकती है, इंटरमिक्सिंग सिम्टम्स की हो सकती है, इसलिए उन्होंने ये ठीक समझा कि इसको सेडोमेसोचिज्म कहा जाए, सो दोनों कंडीशंस को ये कवर कर लेगा।
अब उन्होंने आईसीडी टेन में कहा कि साहब सैडोमेसोचिज्म की कुछ माइल्ड मीन्स हो सकती हैं, जो जो माइल्ड को उन्होंने कहा कि जो सिंपली उसके नॉर्मल एक्सपीरियंस को एनहांस करे, नॉर्मल जो उसका एक्सपीरियंस है, सेक्सुअल एक्सपीरियंस है, उसको एनहांस करे, उसको उन्होंने माइल्ड कहा। और सीवियर उसको कहा कि जो जिससे उसको सेक्सुअल ग्रेटिफिकेशन मिले। दो चीज़ें हैं, एक तो सेक्सुअल का सेक्सुअल एक्टिविटी से आनंद प्राप्त करना और दूसरा gratification means up to emission. तो एमिशन की जो सिचुएशन होती है, जिसको अक्सर लोग सेमिनल डिस्चार्ज भी कहते हैं, उसको सेक्सुअल ग्रेटिफिकेशन कहा जाता है। तो उन्होंने कहा जी जो जिसको जो तो इससे सेक्सुअल ग्रेटिफिकेशन प्राप्त करता है वह तो सीवियर है, और जो सिंपल आनंद जिसको आनंद के लिए करता है वह माइल्ड है, लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। यहाँ मेन मुद्दा यही है कि यह नॉर्मल परिस्थिति नहीं है, यहाँ पे आदमी को खुद अपने आप पर पेन इन्फ्लिक्ट करवा के या अपनी बेइज्जती करवा के या अपना ह्यूमिलेशन करवा के या किसी तरह से अपने आप को बॉन्डेज में बॉन्डेज में बांध के, बांध दिए, हाथ पैर बांध दिए और बांध दिए, बुरी तरह बॉडी को चारों तरफ आपने रस्सियों से बांध दिया, उनको बॉन्डेजेस कहा जाता है। बॉन्डेजेस द्वारा या फिर किसी और गतिविधि से जिससे आपको या तो पेन हो, दर्द हो, ये सुई हो सकती है, पियर्सिंग हो सकती है, इंजेक्शन हो सकता है, यह एक तरह का पेन इंड्यूसिंग इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट्स हो सकते हैं। बहुत से तरह के इंस्ट्रूमेंट्स मैसोचिज्म्स के लिए मार्केट में भी अवेलेबल होते हैं। तो इस तरह की तमाम एक्टिविटीज जो कि बॉडी में दर्द उत्पन्न करें और उस दर्द से वो उसको एंजॉय करता है, उससे आनंद प्राप्त करता है और फाइनली स्टेज में वो ग्रेटिफिकेशन करता है। अब ये दो तरह से वो कर सकता है, या तो स्वयं अकेले कर सकता है अपनी कल्पनाओं के साथ, परिकल्पनाओं के साथ में, और साथ में ये स्टिमुलस लेकर के कोई इंस्ट्रूमेंट ले लिया या किसी और तरह की चीज़ ले ली और उसमें अपने आप पे पेन इन्फ्लिक्ट करके और वह अपना जो सेक्सुअल प्लेजर है उसको करता है। और कई कुछ लोग इवन सेक्सुअल ग्रेटिफिकेशन भी अचीव कर लेते हैं। कुछ लोग बहुत अधिक सीमा तक चले जाते हैं, वो एस्फिक्सिया प्रोड्यूस करते हैं, अपने गले में फंदा लगा करके और रस्सी से कहीं पंखे पे या कहीं बांध करके उसमें अपना कंट्रोल्ड एस्फिक्सिया प्रोड्यूस करेंगे। उस एस्फिक्सिया को वो एंजॉय करेंगे और कभी-कभी एक्सीडेंटली उनकी डेथ भी हो जाती है। डेथ जो है वो इन तमाम प्रक्रियाओं में चाहे वो खुद की जाए या दूसरे से फीमेल से प्रोड्यूस की जाए। बहुत से लोग फीमेल्स को हायर करते हैं जो उन पे पेन इन्फ्लिक्ट करती हैं, चाहे चाबुक हो, चाहे बंडेज हो, रस्सियों से बांधने का सवाल हो, इलेक्ट्रिकल स्टिमुलेशंस हो, और कई तरह के पेन इन्फ्लिक्टिंग इंस्ट्रूमेंट्स आते हैं, उन सबसे वो पेन करते हैं या उन पे यूरिनेट कर देंगे, डिफिकेशन कर देंगे, जिससे वो ह्यूमिलेटेड फील करे और वो उस स्थिति को आदमी एंजॉय करता है और उसके लिए उसको दूसरे पार्टनर की आवश्यकता होती है। तो दूसरा पार्टनर, फीमेल पार्टनर जो होगा वो चाबुक यूज़ कर सकता है, कोई शार्प इंस्ट्रूमेंट यूज़ कर सकता है, पिंस यूज़ कर सकता है, इलेक्ट्रिकल करंट यूज़ कर सकता है और कई इंस्ट्रूमेंटेशन आते हैं उनको यूज़ करके, और वो अपने आप को self torture, self pain induce करवा करके और वो बहुत खुश होता है। तो ये जो परिस्थिति है, ये जो सेक्सुअल डेविएशन है, इसको सेक्सुअल डेविएशन की कैटेगरी में भी रखा जाए जो सही स्थिति है। इसको D S M two, three, four, T R तक इसको रखा गया, आई सी डी में भी इसको रखा गया एज ए वो एज ए डिजीज और सिकनेस, और इसको डी एस एम थ्री में पैराफिलिया के मीन्स टाइटल में रखा गया। पैराफिलिया एक तरह का इसको पैराफिलिया माना गया। ना पैराफिलिया पे हम कभी फिर बात करेंगे। तो उसके अलावा इसका जो क्लिनिकल प्रेजेंटेशन है ऐसे मरीजों का, जो मैंने बताया ही पहले, सबसे पहले सबसे पहले तो इंसिडेंस देखें आप। आदमियों में लगभग दो टू पॉइंट टू परसेंट जो मेल होते हैं उनमें यह बीमारी होती है मैसोचिज्म की या सैडोमैसोचिज्म की, और जो फीमेल है उनमें लगभग 1.3 परसेंट फीमेल जो है उनमें यह बीमारी रहती है। ना इसके अंदर एक्सटेंसिव पोर्नोग्राफी का उपयोग अक्सर ये लोग करते हैं, जो भी मैसोचिज्म या सैडिज्म से सफ़र कर रहे होते हैं। इनका व्यवहार जो है वो जैसे मैंने बताया उसको कि तरह तरह के तरीकों से अपने पे पेन इन्फ्लिक्ट करवाना है, जैसे physical restraint, blind folding, padding, sparking, whipping, beating, electric shock, cutting, pinning, piercing and humiliation. तो ये सब जो है, और मैंने कहा कि इस हद तक चले जाते हैं अपने आप को ह्यूमिलेट करवाने के लिए, अपना अपमान करवाने के लिए, कि वो हो सकता है अपने पार्टनर को कहें कि तुम मेरे पे यूरिनेट कर दो या डिफिकेट कर दो, या फिर कुत्ते की तरह बिहेव करना, किसी लोअर एनिमल की तरह बिहेव करके अपने आप को ह्यूमिलेट करवाना, यह उनका मेन उद्देश्य होता है। उससे उनको, या वर्बली अब्यूज, गालियां निकालो भाई, ये करो वो करो, तो इस तरह से उनको एक ग्रेटिफिकेशन मिलता है, सेक्सुअल ग्रेटिफिकेशन, जो बहुत ही आ, मैं कहूँगा बदतर सिचुएशन है।
ना इसमें काफ़ी स्टडीज़ की गई हैं लोगों के ऊपर और ये देखा गया कि किस तरह से आते हैं। तो ये ये देखा गया कि ये एक तरह का एडिक्शन है। शुरू में कई लोग सिर्फ एक्सप्लोर करने के लिए इसको करते हैं, लेकिन धीरे धीरे एडिक्शन में जैसे आदमी एडिक्ट हो जाता है, उसकी क्रेविंग होती है। अब यहाँ विड्रॉल सिम्टम तो नहीं हो सकते, लेकिन विड्रॉल सिम्टम्स के अलावा सारी क्वालिटी जो एडिक्शन की है वो उनमें रहती है। सेकेंडली, यह क्रिमिनल स्पिन की तरह चलता है। जैसे क्रिमिनल जो है वो कुछ दिन तक क्राइम नहीं करता है अगर, तो वो बहुत बेजार हो जाता है और फिर वो अपनी एक्टिविटी पे निकल पड़ता है। इसको क्रिमिनल स्पिन कहते हैं। उसी तरह से इन व्यक्तियों का हाल हो जाता है कि अगर कुछ तक दिनों तक उन्होंने मैसोचिस्टिक एक्टिविटी नहीं की तो वो बिल्कुल एक क्रिमिनल की तरह कहीं ना कहीं कैसे ना कैसे इसको रिपीट करने के लिए, रिकर करने के लिए वो प्रयास करते हैं और अपने बराबर कोशिश जारी कर देते हैं, ठीक है ना। और इसमें समय के साथ में ये बढ़ती जाती है और मीन्स ये घटती नहीं है। ये इसकी दूसरी क्वालिटी है। फ्रीक्वेंसी भी बढ़ती जाएगी, रिकरेंस भी बढ़ती जाएगी, बार बार उसका करने को मन करेगा और बिल्कुल उस तरह से ही बिहेवियर करेगा जैसे कि एक ड्रग एडिक्ट जो है वो अपनी ड्रग्स के लिए करता है। और उसकी बिहेवियरल स्पिन जो है वो भी इस तरह इसी तरह चलती है। जैसे बताया कि क्रिमिनल स्पिन जो है उस तरह से चलती है, उसी तरह से रिपीटेडली वो करना शुरू करता है, इन्वॉल्व होना शुरू हो जाता है। मैंने बताया आपको कि इसमें एक्सीडेंटल डेथ भी हो सकती है, इलेक्ट्रिक शॉक से डेथ हो सकती है अगर वो इलेक्ट्रिक इंस्ट्रूमेंट यूज़ कर रहा है। बहुत बार ये देखा गया है कि भाई जो खिलौने वगैरह यूज़ करते हैं इसमें इलेक्ट्रिक करंट के, हालांकि लो इंटेंसिटी के होते हैं, लेकिन उनकी पिन अगर किसी आर्टरी, वेन या नर्व से टकरा जाती है तो फिर एक्सीडेंटल डेथ भी हो सकती है। सेक्सुअल एस्फिक्सिया जिसका मैंने बताया कि अपने आर्टिफिशियल फांसी लगा करके और कंट्रोल रखते हैं कुछ देर तो लिगेचर से सांस के अपने अपने गर्दन के ऊपर, लेकिन अचानक प्रेशर, मुझे जैसे आपको बताया है एस्फिक्सिया के डील करते हुए कि दो किलो से ज़्यादा अगर प्रेशर नेक में ट्रांसफ़र हो गया तो फिर व्यक्ति अपने आप को रिलीज नहीं कर सकता, तो एक्सीडेंटली मर जाते हैं। ये इस तरह तक चली जाती है कि एक बर्न्ड ब्रांड्स नाम के आदमी ने अखबार में ये एडवर्टाइजमेंट निकाला कि वो चाहता है कि कोई आदमी उसके टुकड़े कर करके उसको खा जाए। ये उसने न्यूज़पेपर में निकाला। तो ये एक्सट्रीम सेडिस्टिक भावना जो होती है उसको रिप्रेजेंट करता है, उसको बताता है। और एक आर्मिन मैथ्यूज नाम ने इसको रिस्पॉन्ड भी किया।
वो हुआ नहीं, हो नहीं पाया वो प्रैक्टिकल में, लेकिन इस सीमा तक वो चले जाते हैं कि उसने अखबार में निकलवाया कि कोई आदमी मेरे टुकड़े टुकड़े करके और सब्जी बना के खा जाए। जहाँ तक कमोर, कंबो, कमोर्बिडिटी का सवाल है, यानी कि दूसरी बीमारियों के साथ में, तो अक्सर ऐसे लोगों में एक से ज़्यादा पैराफिलियाज होते हैं। जैसे सैडोमेसोचिज्म इज़ ए सबसे ज़्यादा कॉमन चीज़ है, लेकिन और भी बहुत तरह के जैसे पीडोफिलिया वगैरह हैं, बहुत बहुत वैरायटीज, जब मैंने कहा कि पाँच सौ, five hundred and forty nine varieties इसकी रिकॉर्डेड है। तो अक्सर दो तरह, दो तीन तरह के कॉम्बिनेशन में ये परिस्थिति एक ही आदमी के अंदर होती है। सबसे ज़्यादा कॉमन इसकी एसोसिएशन देखी गई है बॉर्डर लाइन पर्सनैलिटी डिसऑर्डर्स में। सो जो भी लोग बॉर्डर लाइन पर्सनैलिटी डिसऑर्डर्स में होते हैं उनमें मैसोचिज्म बहुत कॉमन होता है। और ये देखा गया, एक स्टडी की गई 120 वुमेन पे, और उन्होंने पाया कि वो सारी बॉर्डर लाइन पर्सनैलिटी डिसऑर्डर से सफ़र कर रही थी औरतें, लेकिन उनके साथ में उनको मैसोचिज्म भी था। तो इसलिए इसका दूसरी चीज़ों के साथ में एसोसिएट होना, दूसरी बीमारियों के साथ में मानसिक और सेक्सुअल पैराफिलियाज के साथ में एसोसिएटेड होना, ये एक आम बात है। इसके बारे में बहुत सी कंट्रोवर्सीज हैं। कुछ लोग कहते हैं कि इसको डीएसएम में रहना चाहिए, कुछ लोग कहते हैं नहीं रहना चाहिए, कुछ लोग कहते हैं कि ये पैथोलॉजिकल कंडीशन है इसलिए इसको डीएसएम में रहना चाहिए, कुछ लोग कहते हैं कि नहीं, कुछ कुछ आर्ग्यू करते हैं कि क्योंकि इसमें एक्सीडेंटल डेथ तक हो, डेथ तक हो सकती हैं, इसको हमें, इसलिए हमें इसको रिटेन करना चाहिए। और कुछ लोग कहते हैं कि नहीं, ये लोअर पेडिशल पे इसको खाली पैराफिलिक क्लासिफिकेशन में ही डाल देना चाहिए क्योंकि एक पैराफिलिक इंटरेस्ट है। और पैराफिलिक इतना कॉमन है कि 1040 लोगों को स्टडी किया गया था और उसमें उन्होंने बताया कि पैंतालीस पॉइंट छः लोग, छः परसेंट लोग जो हैं, यानी कि रफली 46% लोग जो हैं उनमें पैराफिलिक बिहेवियर था, यानी कि नॉर्मल के अलावा ये जो पैराफिलिक एक्टिविटीज़ हैं, पैराफिलिक सेक्सुअल एक्टिविटीज़, उसमें वो एंगेज पाए। ये सब यूरोप के हैं और इसमें लगभग 24% लोग जो हैं उनमें मैसोचिज्म की डिज़ायर थी और लगभग 20% के लोग उनमें से जो है मैसोचिज्म में एक बार या दो बार या बार बार एंगेज्ड पाए गए। तो इस तरह से यह यूरोपियन पॉपुलेशन में, अपने इंडिया में तो इतना काम हुआ नहीं है और मुझे लगता भी नहीं कि हमारे पारिवारिक पारिवारिक ज़िंदगी में इस तरह की बातें संभव हैं, लेकिन यूरोपियन पॉपुलेशन में जो कि इंडिविजुअलिस्टिक सोसाइटी है वहाँ पे यह बहुत कॉमन है। और इसी के साथ मैं आप सब लोगों को धन्यवाद देते हुए आज का सेशन समाप्त करता हूँ। Thank you.